नमस्कार विद्यार्थियों, आज मैं आपको एमए फाइनल का सातवां प्रश्न पत्र अंतर्राष्ट्रीय कानून के तहत युद्धकारी राष्ट्रों के अधिकार, निरीक्षण और तलाशी के अधिकार के बारे में बताऊंगी। स्टार्क ने निरीक्षण और तलाशी का अधिकार विनिषिद्ध तथा नाकाबंदी के उल्लंघन से संबंधित बताया है। तो लंबे समय से स्थापित प्रथाओं के परिणाम स्वरूप युद्धरत देशों को यह अधिकार प्राप्त हो गया है कि वह तटस्थ देशों के जहाज़ों को खुले समुद्र में उस पर लदी हुई वस्तुओं की तटस्थ प्रकृति तथा उसके अंतिम लक्ष्य को जानने के लिए निरीक्षण कर सकते हैं और तलाशी भी ले सकते हैं। जब दो राज्यों में युद्ध होता है और कुछ राज्य अपनी तटस्थता की घोषणा कर देते हैं, तब इन तटस्थ राज्यों से युद्धरत राज्यों को तटस्थ सेवा से तथा विनिषिद्ध वस्तुओं के परिवहन से हानि पहुँच सकती है। इस हानि से बचने के लिए अंतर्राष्ट्रीय कानून द्वारा युद्धरत राष्ट्रों को कुछ विशेष अधिकार दिए जाते हैं। इस विशेष अधिकार के द्वारा युद्धरत राष्ट्र का युद्धपोत किसी भी तटस्थ राज्य के कागजातों का निरीक्षण कर सकता है और शंका होने पर उक्त जहाज़ की तलाशी ले सकता है। इस अधिकार को निरीक्षण और तलाशी का अधिकार कहा जाता है। इसके कई उद्देश्य भी हैं, जैसे वास्तव में वह जहाज़ तटस्थ राज्य का है या नहीं, इसका पता लगाना। क्या वह तटस्थ राज्य का होने पर निषिद्ध माल ढो रहा है? क्या वह अतटस्थ सेना के कार्य में संलग्न है या उसने नाकाबंदी तोड़ने का प्रयास किया है तो क्यों किया है? इन सभी बातों को ध्यान में रखा जाना चाहिए। ओपनहाइम ने सही कहा कि यह तटस्थ व्यापारिक जहाज़ों का इस उद्देश्य से निरीक्षण का तथा आवश्यकता पड़ने पर तलाशी लेने का अधिकार है कि ये जहाज़ वस्तुतः तटस्थ देशों के व्यापारिक पोत हैं। ये परिवेष्टन तोड़ने का या विनिषिद्ध सामग्री ले जाने का या अतटस्थ सेवा का कार्य नहीं कर रहे हैं। यह अधिकार व्यापारी जहाज़ों के बारे में ही प्रयोग में लाया जाता है और निरीक्षण और तलाशी निम्नलिखित बातों का पता लगाने के लिए की जाती है कि जहाज़ की राष्ट्रीयता व स्वामित्व की जांच करना कि उसका स्वामी कौन है, उस पर जो माल लदा है उसका चरित्र क्या है या उसको माल को लादने का उद्देश्य क्या है, उसका लक्ष्य क्या है, अतट, तटस्थ सेवा है या तटस्थ सेवा है या नाकाबंदी तोड़ने का उद्देश्य क्या है। इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए ही निरीक्षण और तलाशी ली जा सकती है। निरीक्षण की प्रक्रिया के बारे में भी आ, कुछ व्यवस्थाएं, जैसे जब युद्धकारी देश का कोई रणपोत तटस्थ व्यापारिक पोत का निरीक्षण करना चाहता है तो वह पहले उसे रोकता है।
रोकने से पहले भले ही उसने गलत झंडा लगा रखा हो, लेकिन उसे रोकते समय उसे अपने देश का सही झंडा लगा देना चाहिए। रोकने का आदेश एक दो खाली कारतूस छोड़कर किया जाता है। इस पर यदि वह न रुके तो रणपोत को इसे रुकवाने के लिए आवश्यक बल प्रयोग का भी अधिकार है। और इसके रुक जाने पर रणपोत से एक या दो अधिकारी नौका द्वारा व्यापारिक पोत पर उसके निरीक्षण के लिए भेजे जाते हैं। ये जहाज़ की राष्ट्रीयता तथा उसके माल और सवारियों के स्वरूप के निश्चय करने का तथा उस जहाज़ के आने जाने के तथा रुकने के बंदरगाहों का पता लगाने के लिए उसके कागजों की जाँच करते हैं। बहुधा इस प्रकार के निरीक्षण के लिए व्यापारिक पोत के कप्तान को उसके जहाज़ के सब कागजों के साथ रणपोत पर बुला लिया जाता है। जहाज़ के मुख्य कागज़ जैसे उसकी रजिस्ट्री का प्रमाण पत्र, उस पर काम करने वाले अधिकारियों तथा अन्य व्यक्तियों की दैनिक उपस्थिति की नामावली, लॉगबुक, माल का विवरण पत्र, माल के वाहन पत्र आदि का निरीक्षण करने के बाद सभी बातें ठीक पाई जाएँ तो जहाज़ को आगे बढ़ने दिया जाता है। किंतु यदि जहाज़ के कागजों के निरीक्षण से इस बात का संदेह हो कि वह विनिषिद्ध सामग्री ले जा रहा है तो उसे रोक कर उसकी तलाशी ली जा सकती है। इसी प्रकार हम तलाशी के बारे में जान सकते हैं कि समुद्र में तलाशी रणपोतों के दो तीन अधिकारियों द्वारा व्यापारिक पोत के कप्तान की उपस्थिति में ली जाती है। तलाशी के वक्त इस बात का ध्यान रखा जाता है कि इससे जहाज़ को या माल को कोई हानि न पहुँचे। तलाशी की प्रक्रिया में शक्ति का प्रयोग नहीं होना चाहिए। व्यापारिक पोत के कप्तान का यह कर्तव्य है कि वह सब ताले खुलवाए, किंतु उसे ताले खुलवाने के लिए बाधित नहीं किया जा सकता। यदि वह ताले नहीं खुलवाता तो यह जहाज़ को तथा उसके माल को पकड़ने का पर्याप्त कारण समझा जाता है। तलाशी के बाद यदि कोई आपत्तिजनक वस्तु नहीं मिलती तो उसकी विवरण पंजिका में यह बात अंकित करके उसे आगे बढ़ने दिया जाता है। परंतु यदि इस पर विनिषिद्ध सामग्री लदे होने का प्रमाण मिल जाता है तो इसे पकड़कर अधिग्रहण न्यायालय के समक्ष उपस्थित किया जाता है। यदि अधिग्रहण न्यायालय जहाज़ को निर्दोष घोषित करे तो उसे इस प्रकार रोकने से हुई क्षति का पूरा मुआवजा देना पड़ेगा। यह प्रत्येक युद्धरत राज्य का अधिकार है और तटस्थ राज्य का कर्तव्य है कि इस कार्रवाई का विरोध न करे और न ही किसी प्रकार की बाधा डाले। ऐसा करना ही अपने आप में एक संदेहास्पद कार्रवाई मानी जाएगी।
निरीक्षण व तलाशी, जिसे संयुक्त रूप से खाना तलाशी भी कहा जा सकता है, यह कार्य युद्धकारी राज्य के रणपोत ही कर सकते हैं। व्यापारी जहाज़ों को यह अधिकार प्राप्त नहीं है। पूर्ण युद्ध के दौरान तथा युद्ध विराम के समय भी जब तक शांति संधि न हो जाए, लड़ाकू गश्ती जहाज़ इस अधिकार का प्रयोग करने को स्वतंत्र है। इस अधिकार का प्रयोग खुले समुद्रों में किया जा सकता है। तटस्थ राज्य के सरकारी और गैर सरकारी सभी प्रकार के व्यापारिक जहाज़ों की तलाशी ली जा सकती है और रणपोत की खाना तलाशी वर्जित है। क्या डाक वाहक जहाज़ों की तलाशी ली जा सकती है? यह प्रश्न भी अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है, विवादास्पद भी है और इसके बारे में कोई सर्वसम्मत कानून भी नहीं है। दोनों महायुद्ध के दौरान इस प्रकार के जहाज़ों को भी जांच से मुक्त नहीं किया गया था। यदि डाक वाहक जहाज़ का कप्तान सैनिक अफसर है तो इसके साथ रणपोत जैसा व्यवहार किया जाएगा, लेकिन अफसर को भी यह लिखित आश्वासन देना होगा कि जहाज़ कोई निषिद्ध माल नहीं ले जा रहा है और न ही किसी प्रकार की अतटस्थ सेवाएं उपलब्ध करा रहा है। गिरफ्तारी की बात करें हम तो शत्रु राज्य के जहाज़ की गिरफ्तारी और तटस्थ राज्य के जहाज़ की गिरफ्तारी में फ़र्क है दोनों में, क्योंकि शत्रु राज्य के जहाज़ की गिरफ्तारी के बाद उसके नाविक आदि युद्धबंदी हो जाते हैं, किंतु तटस्थ राज्य के नाविक, कर्मचारी आदि युद्धबंदी नहीं होते। वे जहां चाहें जाने के लिए स्वतंत्र है, किंतु पकड़े हुए जहाज़ को प्राइज कोर्ट के सम्मुख विचारार्थ उपस्थित किए जाने पर जिन लोगों की गवाही आवश्यक होती है वे रोक लिए जाते हैं, बंदी नहीं बनाए जाते। तो यह सर्वमान्य सिद्धांत है कि तटस्थ राज्य का पकड़ा हुआ जहाज़ न तो डुबाया जा सकता है, न जलाया जा सकता है और न दूसरे प्रकार से नष्ट किया जा सकता है। अतः किसी भी कारण से यदि तटस्थ राज्य के जहाज़ को कोई युद्धकारी राज्य नष्ट कर दे तो उसे पूरी क्षति देनी पड़ती है। इसलिए ब्रिटिश प्रणाली यह रही है कि यदि जहाज़ को पकड़कर बंदरगाह में लाना संभव न हो तो उसे त्याग देना ही उचित होगा। अनेक राज्य इस प्रकार को, इस प्रणाली को नहीं मानते। रूस जापान युद्ध में रूस ने ब्रिटेन, जर्मनी और डेनमार्क के अनेक जहाज़ों को डुबो दिया। रूस ने उन्हीं जहाज़ों की क्षतिपूर्ति की जिनकी गिरफ्तारी प्राइस कोर्ट्स ने अवैध करार दी थी। जिनकी गिरफ्तारी वैध करार दी गई थी उनके लिए उसने हर्जाना भी नहीं दिया था।
एक है नो प्रमाण पत्र की प्रक्रिया। तटस्थ जहाज़ों को इस प्रकार होने वाली असुविधाओं और कठिनाइयों से कठिनाइयों से मुक्त करने के लिए 1916 में नौ प्रमाण पत्रों की प्रणाली स्वीकार की गई। इसे नेसीवर्ट प्रथा भी कहा जाता है। सामुद्रिक प्रमाण पत्र पारित किए जाने लगे और ये प्रमाण पत्र तटस्थ देशों में निवास करने वाले युद्धकारी देशों के राजदूतों या वाणिज्य दूतों द्वारा जारी किए जाते हैं। इनमें यह प्रमाणित किया जाता है कि जहाज़ पर लदा हुआ माल सर्वथा निर्दोष है, अतः इसे पकड़ना या जब्त नहीं करना चाहिए। ऐसा प्रमाण पत्र होने पर युद्धकारी देश इस प्रकार के जहाज़ को तलाशी के लिए नहीं रोकते थे और इस तरीके की शुरुआत सन 1916 में हुई थी। सन उन्नीस सौ उनचालीस में भी युद्ध शुरू होने के दो महीने बाद ही इसे फिर से प्रारंभ किया गया था। प्रथम तथा द्वितीय विश्व युद्ध में इसका पालन भी किया गया था और सन 1940 में ब्रिटेन ने यह आदेश जारी किया, यदि किसी माल के साथ नो प्रमाण पत्र न हो तो इसे पकड़ा और जब्त किया जा सकता है। यद्यपि इस आदेश के ने तटस्थ पोतों के लिए स्पष्ट शब्दों में नो प्रमाण पत्र का लेना अनिवार्य बना दिया, किंतु अब इसके बिना माल ले जाने वालों का खतरा बढ़ गया तथा अपने माल को निर्दोष सिद्ध करने का उत्तरदायित्व उन पर आ गया। इसकी तटस्थ देशों द्वारा कटु आलोचना भी की गई। सन 1940 में इस व्यवस्था को और भी परिष्कृत किया गया। इस संदर्भ में तीन प्रकार के प्रमाण पत्र दिए जाने लगे। पहला, शिप नेवी सर्ट, यानी जहाज़ की राष्ट्रीयता, स्वामित्व, यात्रा का विवरण, लक्ष्य आदि का प्रमाण पत्र। दूसरा है कार्गो नेवी सर्ट, यानी जहाज़ पर लदे माल की राष्ट्रीयता, स्वामित्व, यात्रा विवरण और प्रकृति आदि का प्रमाण पत्र। यानी एक तो जहाज़ की राष्ट्रीयता, स्वामित्व, यात्रा विवरण या उसका लक्ष्य, दूसरा जहाज़ पर लदे हुए माल की राष्ट्रीयता, स्वामित्व और उसकी यात्रा का विवरण आदि इनका प्रमाण पत्र। और तीसरा certificate of origin and interest, यानी जहाज़ की राष्ट्रीयता तथा लक्ष्य का प्रमाण पत्र। तो ये तीन तरह के प्रमाण पत्र जारी करने की व्यवस्थाएँ 1940 में की गई और ये व्यवस्थाएँ यानी जो जहाज़ के बारे में नौ प्रमाण पत्र है, इसकी व्यवस्था को और भी अधिक सुगम बनाया गया, परिष्कृत बनाया गया। धन्यवाद।